नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel study job today में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं राजस्थान का इतिहास, राजस्थान के एकीकरण से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चन जो कि बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। यह वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है जो आगामी रीट भर्ती परीक्षा, पटवार भर्ती परीक्षा, पुलिस कांस्टेबल, सब इंस्पेक्टर, वनपाल वनरक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। वीडियो को स्किप किए बिना शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए ताकि एग्जाम में आपका एक भी क्वेश्चन मिस ना हो। और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना ताकि राजस्थान इतिहास topic wise most important question से संबंधित कोई भी वीडियो आए तो तुरंत प्रभाव से आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। आइए दोस्तों, राजस्थान एकीकरण पर वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, राजस्थान एकीकरण के समय केंद्र शासित प्रदेश, ठिकाने और रियासतों की संख्या कितनी थी? इस क्वेश्चन का right answer option C, Rajasthan एकीकरण के समय रियासत 19, एक केंद्र शासित प्रदेश, तीन ठिकाने थे। क्वेश्चन नंबर दो, राजस्थान के एकीकरण का श्रेय दिया जाता है। राजस्थान के एकीकरण का श्रेय दिया जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option C, Sardar Vallabh Bhai Patel. Question number तीन, राजस्थान एकीकरण में कुल कितना समय लगा था? राजस्थान एकीकरण में आठ वर्ष सात माह चौदह दिन का समय लगा था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी, आठ वर्ष सात माह चौदह दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। राजस्थान एकीकरण में मत्स्य संघ का गठन कब हुआ था? राजस्थान एकीकरण में मत्स्य संघ का गठन 18 मार्च 1948 को हुआ था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए, 18 मार्च 1948। क्वेश्चन नंबर पाँच, मत्स्य संघ का राजस्थान में कब विलय हुआ था? मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय हुआ था 15 मई उन्नीस सौ उनचास को। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, 15 मई उन्नीस सौ उनचास। क्वेश्चन नंबर छः, तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास में वरहद राजस्थान का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, हीरालाल शास्त्री। हीरालाल शास्त्री को 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास में वरहद राजस्थान के गठन के समय हीरालाल शास्त्री को प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया था। क्वेश्चन नंबर सात, राजस्थान के कौन से चार राज्य थे जिन्होंने मिलकर मत्स्य संघ का निर्माण किया था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली। मत्स्य चरण, मत्स्य संघ के समय प्रथम चरण में अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली ने मिलकर मत्स्य संघ का निर्माण किया था। क्वेश्चन नंबर आठ, राजस्थान के प्रथम महाराजा प्रमुख कौन थे? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, उदयपुर के महाराणा भूपाल सिंह। क्वेश्चन नंबर नौ, राजस्थान एकीकरण के समय किस मारवाड़ नरेश ने पाकिस्तान में मिलने का प्रयास किया था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, हनुमंत सिंह। हनुमंत सिंह जोधपुर रियासत से संबंध रखते थे। क्वेश्चन नंबर दस, राजस्थान एकीकरण के समय किस शासक ने कहा था कि मैं डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी, बांसवाड़ा महारावल चंद्रवीर सिंह ने कहा था कि मैं डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूं। क्वेश्चन नंबर 11, राजस्थान संघ का निर्माण 25 मार्च 1948 उस समय राज प्रमुख किसे बनाया गया था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option A, Maharao Bhim Singh Kota. Maharao Bhim Singh Kota को राजस्थान संघ का निर्माण हुआ था 25 मार्च 1948 को। उस समय राज प्रमुख बनाया गया था महाराव भीम सिंह, जो कि कोटा के थे। क्वेश्चन नंबर 12, राजस्थान का जतिन दास किसे कहा जाता है? एग्जाम में काफी बार क्वेश्चन आ चुका है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बाल मुकुंद बिस्सा, ऑप्शन बी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है बाल मुकुंद बिस्सा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की एकमात्र मुस्लिम रियासत थी। राजस्थान की एकमात्र मुस्लिम रियासत टोंक रियासत। इस क्वेश्चन का right answer option C, Tonk रियासत। क्वेश्चन नंबर 14, निम्नलिखित में गलत सुमेलित कौन सा है? संघ और गठन वर्ष दिया हुआ है, इनमें से एक ऑप्शन गलत सुमेलित है, उस ऑप्शन को चयन करना है आपको। इस, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी, बाकी सभी ऑप्शन सही हैं। पूर्व राजस्थान संघ का गठन 15 मई उन्नीस सौ उनचास को नहीं हुआ था, इसका गठन हुआ था 25 मार्च 1948 को। वृहत राजस्थान का गठन हुआ था 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। संयुक्त राजस्थान का गठन हुआ था 18 अप्रैल 1948 को। मत्स्य संघ का गठन हुआ था 18 मार्च 1948 को। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 15 गलत सुमेलित है। संघ और राज प्रमुख दिए हुए हैं, इन ऑप्शन में एक ऑप्शन गलत है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी, वृहत राजस्थान के राज प्रमुख हीरालाल शास्त्री नहीं थे। वृहत राजस्थान के राज प्रमुख थे महाराजा सवाई जयसिंह, महाराजा सवाई मानसिंह द्वितीय थे। महाराजा सवाई मानसिंह द्वितीय थे वृहत राजस्थान के राज प्रमुख। मत्स्य संघ के राज प्रमुख उदयभान सिंह थे। संयुक्त राजस्थान संघ के भूपाल सिंह थे। पूर्व राजस्थान संघ के महाराव भीम सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सबसे प्राचीन रियासत थी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, सबसे प्राचीन रियासत मेवाड़ रियासत थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, ब्रिटिश कंपनी से संधि करने वाली प्रथम रियासत थी। ब्रिटिश कंपनी से संधि करने वाली प्रथम रियासत थी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, भरतपुर रियासत थी। ब्रिटिश कंपनी से प्रथम संधि करने वाली राजस्थान की एकमात्र रियासत थी भरतपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सबसे बड़ी रियासत थी, सबसे बड़ी रियासत थी जोधपुर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, सबसे बड़ी रियासत जोधपुर। सबसे छोटी रियासत थी शाहपुरा, जो कि भीलवाड़ा में है। शाहपुरा रियासत सबसे छोटी रियासत थी। बड़ी एवं छोटी रियासत से कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। राजस्थान एकीकरण का छठा चरण कब पूर्ण हुआ था? राजस्थान एकीकरण का छठा चरण पूर्ण हुआ था ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है 15 मई उन्नीस सौ उनचास को।
18 मार्च 1948 राजस्थान एकीकरण प्रथम चरण हुआ था। 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान का चौथा चरण हुआ था। 26 जनवरी 1950 को राजस्थान का छठा चरण हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सुमेलित गलत सुमेलित है। चरण का नाम दिया हुआ है, प्रधानमंत्री का नाम दिया हुआ है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी मत्स्य संघ। मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री थे शोभाराम कुमावत। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री थे शोभाराम कुमावत। संयुक्त राजस्थान संघ के प्रधानमंत्री थे माणिक्यलाल वर्मा। वृहत राजस्थान संघ के प्रधानमंत्री थे हीरालाल शास्त्री। पूर्व राजस्थान संघ के प्रधानमंत्री थे गोकुल लाल असावा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में गलत सुमेलित है। संघ का नाम दिया हुआ है, उद्घाटनकर्ता का नाम दिया हुआ है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी वृहत राजस्थान चतुर्थ चरण, जिसके उद्घाटनकर्ता थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, चतुर्थ चरण के उद्घाटनकर्ता थे। संयुक्त राजस्थान के उद्घाटनकर्ता थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। पूर्व राजस्थान दूसरा चरण, जिसके उद्घाटनकर्ता थे एन वी गाडगिल। मत्स्य संघ प्रथम चरण के उद्घाटनकर्ता थे एन वी गाडगिल। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 22, वर्तमान राजस्थान आधुनिक राजस्थान का गठन कब हुआ था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी 1 नवंबर 1956 को वर्तमान राजस्थान का गठन हुआ था। क्वेश्चन नंबर 23, निम्न में गलत सुमेलित है। संघ का नाम दिया हुआ है, राजधानी का नाम दिया हुआ है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी संयुक्त भारत राजस्थान की राजधानी थी जयपुर। जयपुर राजधानी थी ऑप्शन डी संयुक्त भारत राजस्थान की। Right answer option D. Matsya Sangh की राजधानी थी अलवर। पूर्व राजस्थान संघ की राजधानी थी कोटा। संयुक्त राजस्थान संघ की राजधानी थी Udaipur. Next question, question number 24, संयुक्त भारत राजस्थान का गठन कब हुआ था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी 15 मई उन्नीस सौ उनचास को संयुक्त भारत राजस्थान का एकीकरण हुआ था, गठन हुआ था। एकीकरण में संयुक्त भारत राजस्थान का गठन 15 मई उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। क्वेश्चन नंबर 25, राजस्थान एकीकरण के समय केंद्र शासित प्रदेश कौन सा था? राजस्थान एकीकरण के समय एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश कौन सा था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी अजमेर मेरवाड़ा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 26, राजस्थान एकीकरण में ठिकाने कौन कौन से थे? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी कुशलगढ़, लावा, नीमराना। तीन ठिकाने थे राजस्थान एकीकरण के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान एकीकरण में प्रथम चरण 18 मार्च 1948 में कौन कौन सी रियासत का विलय हुआ था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली।
क्वेश्चन नंबर 28, राजस्थान एकीकरण कुल कितने चरणों में हुआ था? राजस्थान एकीकरण कुल सात चरणों में हुआ था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर उनतीस, राजस्थान एकीकरण में दूसरे चरण में कुल कितनी रियासतों का विलय हुआ था? सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट, काफी बार यहां से क्वेश्चन आता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, नौ रियासतों का विलय हुआ था राजस्थान के एकीकरण के दूसरे चरण में। राजस्थान के एकीकरण का दूसरा चरण हुआ था 25 मार्च 1948 को। सबसे ज्यादा रियासतों का एकीकरण हुआ था, विलय हुआ था इस चरण में। अब हम बात कर लेते हैं नौ रियासत कौन कौन सी थी। नौ रियासत थी बांसवाड़ा, बूंदी, झालावाड़, किशनगढ़, डूंगरपुर, कोटा, शाहपुरा, प्रतापगढ़, टोंक। इसको याद करने का एक सूत्र है, बाबू झाड़ो किको प्रसाटो, बाबू झाड़ो किको प्रसाटो। बाबू बा से बांसवाड़ा, बू से बूंदी, झा से झालावाड़, अड़े से डूंगरपुर, की से किशनगढ़, को से कोटा, प्र से प्रतापगढ़, सा से शाहपुरा, टो से टोंक। दो रियासतों का एकीकरण हुआ था दूसरे चरण में। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर तीस, संयुक्त राजस्थान का गठन कब हुआ था? संयुक्त राजस्थान का गठन हुआ था 18 अप्रैल 1948 को। तीसरा चरण हुआ था उस समय, संयुक्त राजस्थान का गठन हुआ उस समय तीसरा चरण था, 18 मार्च 1948 को हुआ था। ये थे राजस्थान एकीकरण से संबंधित मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। आगे भी राजस्थान इतिहास के प्रत्येक टॉपिक के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन से संबंधित वीडियो इसी यूट्यूब चैनल पर आने वाली है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एवं अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए। और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना, ताकि राजस्थान इतिहास से संबंधित कोई भी वीडियो आए तो तुरंत प्रभाव से उसका नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो इतना ही रहेगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।